हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं कि जैसी बुद्धि होगी वैसी ही मनुष्य की भावना होगी। दोस्तों, एक बार एक राजा ने मुख्य मार्ग के बीचों बीच एक बड़ा सा पत्थर रखवा दिया और स्वयं एक वृक्ष के पीछे छिपकर यह नज़ारा देखने लगा कि कोई उस पत्थर को हटाता है या नहीं। कई राज दरबारी और व्यापारी वहाँ से गुजरे दोस्तों, उनमें से किसी ने भी वो पत्थर नहीं हटाया और साथ में ऊँचे स्वर में राजा को और गाली दी कि कैसा राज्य है, यहाँ की सड़क व्यवस्था ठीक नहीं है। लेकिन किसी ने भी उस पत्थर को हटाने की कोशिश नहीं की। फिर वहाँ से एक किसान गुजरा, उसकी पीठ पर एक अनाज का बोरा था। दोस्तों, पत्थर को देखकर उसने अपना वो बोरा एक ओर रखा और पत्थर हटाने का प्रयास करने लगा। जब किसान ने बहुत ज़्यादा परिश्रम किया तो उसके बाद वो पत्थर हटाने में सफल हो गया। किसान देखकर हैरान रह गया कि जिस जगह से उसने उस पत्थर को हटाया, वहाँ एक सोने की पोटली से भरा हुआ सिक्के की एक थैली थी और एक पत्र था। उस पत्र में लिखा गया था दोस्तों कि पत्थर हटाने वाले के लिए सोने के ये सिक्के उपहार स्वरूप हैं। दरअसल दोस्तों, यह कहानी हमें सीख देती है कि हमारे मार्ग में आने वाली हर बाधा हमें उन्नति का अवसर प्रदान करती है। जब भी आप कोई ऐसी चीज़ देखें जो आपकी थोड़ी सी पहल से ठीक हो सकती है तो वह काम ज़रूर करें। आपकी यह मेहनत आपको फल ज़रूर देगी। जब आप किसी के लिए निस्वार्थ भाव से कुछ अच्छा करते हैं तो वह सत्कर्म घूम घूम कर आपको और आपके परिवार को लाभ पहुंचाता है। दोस्तों, असंतोष उन्नति के लिए पहली आवश्यकता है, पर आधुनिक उन्नति से जो संपत्ति बढ़ रही है, जब तक वह पूंजी का निर्माण और विलासिता की उत्पत्ति में लगी रहेगी, तब तक उन्नति सच्ची और स्थायी नहीं बन सकती। आप अलग खड़े होकर या अपना दुख, दुखड़ा रोकर उन्नति नहीं कर सकते दोस्तों। अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करके ही आप उन्नति की ओर अग्रसर हो सकते हैं। कुछ भी पाने के लिए सकारात्मक होना अत्यंत आवश्यक है और यह साहस और उन्नति की नींव है दोस्तों।
दोस्तों, हमारी बड़ी शान कभी ना गिरने में नहीं है, बल्कि जब जब हम गिरें, हर बार उठकर चलने की कोशिश करें। इसलिए बाधाओं का डटकर मुकाबला करना चाहिए। सद्भावनाओं, सद्भावना रखकर निरंतर अपना कर्म करते रहना चाहिए। दोस्तों, सद्भावना से किया गया कर्म उचित फलदायक है। अपनी भावनाएँ मनुष्य की फ्रेंड होती है, जबकि बुरी भावनाएँ शत्रु, क्योंकि अच्छी भावनाएँ मनुष्य को सफल बनाती है और बुरी भावनाएँ विफल। भावनाएँ मनुष्य की बुद्धि की उपज होती है। दोस्तों, अच्छी बुरी भावनाएँ मनुष्य की बुद्धि की उपज होती है। जैसी बुद्धि होगी वैसी ही मनुष्य की भावना होगी। तो देखा दोस्तों, आप सबने, ये था बुद्धि और भावना के ऊपर मेरे विचार। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आए होंगे। तो please subscribe me my channel. Thank you.